हे एवरिवन आज मैं आपके साथ शेर करने वाली हूँ नौर्थ इंडिया की एक क्लासिक डेजर्ट जो है रबडी की रेसिपी जिसे हम थोड़ा फ्लेवर फुल बनाने वाले हैं कस्टड आपल यानि सीता फल का यूज करके और यकीन मानिए ये बहुत ही टेस्टी बनती है गुनों से भर पूर सीता फल से बनने वाली रबडी का स्वाथ बहुत ही अलग सा होता है घर पर आप इसे आसानी से बना सकते हैं तो चलिए बनाते हैं सीता फल रबडी की रेसिपी तो सबसे पहले एक गहरे नॉन स्टिक कढ़ाई या पैन में बिना गैस ओन करे एक लीटर फुल फैट दूद धीरे धीरे डाल लेते हैं रबडी बनाने के लिए फुल फैट दूद का इस्तमाल करना जादा अच्छा होता है पर आप स्किम्ड मिल्क से भी रबडी बना सकते हैं दूद पूरा एक लीटर मैंने इसमें डाल लिया है अब गैस ओन कर लेते हैं और मीडियम फ्लेम पर इसे एक उबाल आने तक बॉइल कर लेते हैं दूद में एक कुबाल आ गया है तो अब फ्लिम को low to medium पर कर लेंगे दूद को हमें बीच बीच में लगतार चलाते वे गाड़ा यानी थोड़ा थिक कर लेना है इसे लगबग 25 से 30 मिनट हमें इसी तरह उकेशनली चलाते वे पकाना है और जब भी दूद को चलाए इसकी साइट से जमेवे दूद को भी खुरचते वे हमें दूद में मिलाते जाना है हमें दूद को तब तक पकाना है जब तक कि इसकी जो quantity है वो एक चौथाई मातर ना रह जाए 25 से 30 मिनट बाद आप देख सकते हैं इसकी जो quantity है लगभग एक चौथाई रह गई है और इसकी consistency भी थिक हो चुकी है जो की बिलकुल रबड़ी वाली consistency होती है अब flame को low कर ले और डाले एक चौथाई टीस्पून हरी इलाईची का powder और इसे अच्छी से मिला ले एक चौथाई टीस्पून के लिए मैंने 3-4 इलाईची का यूज किया है इसमें मैंने बहुत कम इलाईची का यूज किया है ताकि सीता फल का जो flavor है वो strong सा आए और इलाईची का थोड़ा कम इलाईची powder दूद के साथ अच्छी से मिल चुथी है अब इसमें डालेंगे 3 टेबल स्पून के करीब चीनी चीनी आप अपने स्वात के अनुसार कम्या जादा डाल सकते हैं सीता फल बहुत ही मीठी होती है इसलिए चीनी पहले कम ही डाले और फिर सीता फल का पल्प डालने के बाद अगर आपको चीनी कम लगे तो मीठा एज़ेस्ट कर ले लो फलेम पर 5-10 मिनट तक और इसे हमें पकाना है और लगतार चलाते भी रहना है ताकि ये कढ़ाई के तले पर चिपके नहीं और जले भी नहीं 5-10 मिनट हो गया है और चीनी भी अच्छे से घुल चिकी है अब फलेम बन कर लेते हैं रबडी को पूरा ठंडा कर लेना है इसे पूरा ठंडा या रूम टेंपरेचर पर आने में लगबग एक घंटी का समय लग सकता है और इस दोरान आप दो सीतफल के पल्प को बीच से अलग कर मिक्सर ग्राइंडर में बिना पानी डाले थोड़ा पीस कर इसकी प्यूरी बना कर रेडी कर सकते हैं एक घंटा हो गया है और रबडी जो है वो पूरी तरह ठंडी भी हो चुकी है तो अब ठंडी रबडी में ही एक कप सीतफल की प्यूरी को आड़ कर लेंगे इससे अच्छा से मिला ले एक कप सीतफल की प्यूरी बनाने के लिए मैंने दो सीतफल का यूज किया है ध्यान रहे कि जब रबडी पूरी तरह से ठंडी हो जाए तभी सीताफल को इसमें मिलाना है गरम रबडी में सीताफल आड़ करेंगे तो रबडी फट जाएगी सीताफल रबडी के साथ अच्छे से मिक्स हो चुकी है और ready हो चुकी है सीताफल रबडी की यह tasty सी desert आप इसमें crunch आडड करने के लिए पिस्ता और पादाम भी डाल सकते हैं या सीताफल रबडी को आप पिस्ता और dry rose petals से garnish भी कर सकते हैं सीताफल रबडी को आदे से एक घंडे के लिए fridge में रखे और इसे थंडा सर्फ करें, ये थंडी बहुत अच्छी लगती है आपने अगर अब तक घर पर ये सीता फल रबडी की रेसिपी को ट्राइ नहीं किया है तो मेरी इस रेसिपी को step by step follow करें और आसानी से बनाए इस sweet dish को और रेसिपी अच्छी लगी हो तो मेरे इस तरीके से ज़रूर बनाए और इस वीडियो को share करें अपने family और friends के साथ Thank you, take care